नमस्कार दोस्तों, कुंदन एकेडमी के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों 11 जनवरी के एमपी कांस्टेबल के जो पेपर आए थे उसमें MP GK से संबंधित प्रश्नों का एनालिसिस किया जा रहा है। कौन कौन से क्वेश्चन आए थे और किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, आपको कैसे रणनीति बनानी है, तो इस संबंधी हम क्वेश्चन लेकर आए हैं। तो देखेंगे एक एक करके सभी प्रश्नों को। क्वेश्चन देखेंगे। पहला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में गोटमार मेला कहाँ लगता है? महत्वपूर्ण है दोस्तों। देखेंगे मध्य प्रदेश में जो गोटमार मेला है छिंदवाड़ा जिले में लगता है। छिंदवाड़ा जिले में पंडुरना नामक गांव में। देखिएगा यहाँ पास क्या होता है कि पंडुरना नदी है और इस नदी के दोनों तरफ लोग जुट जाते हैं गांव के और एक दूसरे को पत्थर मारते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ की एक प्रथा है और इस मेले का आयोजन होता है। तो गोटमार जो मेला दोस्तों मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में आयोजित होता है। दोस्तों देखेंगे यहाँ मैप के माध्यम से कि छिंदवाड़ा जिला कहाँ है। देखेंगे ये मैप यहाँ पास आप देखेंगे कि मध्य प्रदेश का जो सबसे बड़ा जिला है क्षेत्रफल के आधार पर छिंदवाड़ा जिला है। ये देख सकते हैं आप, ये छिंदवाड़ा जिला है यहाँ पर, ठीक है। यही पंडुरना ग्राम है, गांव है, जहाँ पास लोग दोनों ही गांव के लोग क्या होते हैं, इकट्ठा होते हैं और एक दूसरे को पत्थर भी मारते हैं। तो इस प्रकार की यहाँ की प्रथा भी है। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन है, आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का आंवला जिला कौन सा है? महत्वपूर्ण है। आंवला राज, आंवला जिला के नाम से किसे जाना जाता है? पन्ना को। देखिए दोस्तों पन्ना राष्ट्रीय उद्यान भी है यहाँ। पन्ना नेशनल पार्क में देखेंगे आंवला के वृक्षों की सर्वाधिक संख्या पाई जाती है। यही कारण है कि इस राष्ट्रीय उद्यान को भी या कह सकते हैं कि पन्ना को आंवला जिला के नाम से जाना जाता है। आंवला, आंवले के यहाँ सर्वाधिक वृक्ष पाए जाते हैं, इस कारण क्या कहा जाता है, आंवला जिला के नाम से भी जाना जाता है। तो इस प्रकार से देखेंगे पन्ना जो मध्य प्रदेश में जो पन्ना जिला है, कहीं ना कहीं ये हीरा के उत्पादन के लिए भी जाना जाता है। यहाँ हीरा खनिज पाया जाता है। देखेंगे ये पन्ना जिला आपका है ना, ये रीवा और सतना के पास, जैसे देखेंगे रीवा सतना से आगे निकलेंगे तो यहाँ पन्ना जिला मिलता है। यही जो है हीरा की खदानें पाई जाती है और यहाँ जो है तो पन्ना नेशनल पार्क भी है जो कि टाइगर प्रोजेक्ट में भी शामिल है। तो इस प्रकार से देखेंगे अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पास, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन थ्री है, आईएसओ प्रमाणित मध्य प्रदेश का कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है? महत्वपूर्ण है, आईएसओ प्रमाणित मध्य प्रदेश का कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है? देखिएगा मध्य प्रदेश का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है वन विहार राष्ट्रीय उद्यान जो कि भोपाल में स्थित है। यह प्रदेश का एकमात्र चिड़ियाघर भी है, आधुनिक चिड़ियाघर भी है, है ना। और यह जो है तो ये एक कह सकते हैं कि सर्प उद्यान के रूप में भी जाना जाता है। तो वन विहार राष्ट्रीय उद्यान जो है तो आईएसओ प्रमाणित राष्ट्रीय उद्यान है। ये किस जिला में है? मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में दोस्तों, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने देखा। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, जागेश्वरी देवी का मेला कहाँ लगता है? जागेश्वरी देवी का दोस्तों मेला जो है तो चंदेरी में लगता है, अशोकनगर जिला में। चंदेरी कहाँ है? अशोकनगर। वही चंदेरी जो साड़ी उद्योग के लिए प्रसिद्ध है और किला के लिए जाना ही जाता है, है ना। यहीं जो है तो जागेश्वरी देवी का मेला लगता है, प्रसिद्ध मेला है। देखेंगे यहाँ आपको मैप के माध्यम से मैं दिखाना चाहता हूँ, यहाँ लोकेशन भी देखेंगे कि अशोकनगर जिला कहाँ है। ये देखेंगे अशोकनगर जिला है और यहाँ जो है तो चंदेरी है। चंदेरी का किला भी प्रसिद्ध है और चंदेरी में कई पर्यटन स्थल भी है, जैसे यहाँ खूनी दरवाज़ा स्थित है और यहाँ जो है तो जौहर कुंड भी स्थित है, तो प्रसिद्ध है, है ना। यहीं जो है तो जागेश्वरी देवी का मेला भी लगता है अशोकनगर में, तो प्रसिद्ध है। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पास है उदयगिरी की गुफाएं। मध्य प्रदेश में उदयगिरी की गुफाएं कहाँ हैं? महत्वपूर्ण ये भी है अपने आप में क्वेश्चन देखेंगे विदिशा जिले में, चूंकि क्वेश्चन पूछा ही जा चुका है कांस्टेबल में, तो देखेंगे उदयगिरी की जो गुफाएं हैं विदिशा जिले में है दोस्तों, ठीक है। आगे देखेंगे यहाँ आपको लोकेशन दिखा दें कि विदिशा जिला कहाँ है। ध्यान से देखेंगे आप देखेंगे कि ये जो है तो विदिशा जिला जो है तो भोपाल संभाग के अंतर्गत आता है, ये देख सकते हैं, ये ये विदिशा जिला है, है ना, भोपाल संभाग के अंतर्गत आता है। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है यहाँ पास देखेंगे इंदिरा गांधी जन इंदिरा गांधी जनजाति विश्वविद्यालय कहाँ है? महत्वपूर्ण है इंदिरा गांधी जनजाति विश्वविद्यालय, आपको पता ही होगा अनूपपुर जिले के अमरकंटक में है। अमरकंटक में इंदिरा गांधी जनजाति विश्वविद्यालय है, तो महत्वपूर्ण है चूँकि जनजातीय और विश्वविद्यालय से संबंधित क्वेश्चन भी पूछे जा रहे हैं, तो आपको विश्वविद्यालय वगैरह भी एक नज़र देख लेना है। कुल मिला के जनजातियों से भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, जनजातीय क्वेश्चन में आ सकता है। तो इंदिरा गांधी जनजाति विश्वविद्यालय जो है तो अमरकंटक अनूपपुर जिले में है, ठीक है। फिर देखेंगे इसका भी लोकेशन देख लेते हैं कि अनूपपुर जिला कहाँ है। देखिएगा ये अनूपपुर जिला है जो कि शहडोल संभाग के अंतर्गत आता है, शहडोल, उमरिया और अनूपपुर, ठीक है ना, शहडोल संभाग के जिले हैं। ये देखेंगे ये छत्तीसगढ़ को छूने वाला जिला है। यही अमरकंटक की पहाड़ियाँ हैं जहाँ से नर्मदा, सोन और जोहिला नदियों का उद्गम होता है। तो ये सारी चीज़ें महत्वपूर्ण हैं यहाँ से। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन देखने जा रहे हैं। इसके पश्चात देखेंगे अगला क्वेश्चन है, ये सातवें नंबर क्वेश्चन है, सांची के बौद्ध स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? दोस्तों सांची के बौद्ध स्तूपों का निर्माण सम्राट अशोक ने करवाया था। अपने विवाह के यादगार में जो है तो अशोक ने लगभग पूरे कहे तो भारत में चौरासी हजार स्तूपों का निर्माण करवाया था और इसने बौद्ध धर्म की दीक्षा भी ग्रहण कर ली थी और बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अपने बेटे और बेटी को महेंद्र और संघमित्रा को जो है तो श्रीलंका प्रचार के लिए भेजता है, धम्म के प्रचार के लिए। तो इस प्रकार से सांची के जो प्रसिद्ध है स्तूप हैं इसका निर्माण सम्राट अशोक ने करवाया था। दोस्तों ज्ञात है कि सांची के जो बौद्ध स्तूप हैं इनको उन्नीस में उन्नीस सौ नवासी में यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। क्या उन्नीस सौ नवासी में यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है? ठीक है दोस्तों, ये रायसेन जिला में है। सांची कहाँ है? रायसेन जिला में है। तो ये महत्वपूर्ण है। यहाँ देख सकते हैं थोड़ा लोकेशन यदि आप देखना चाहें तो देखिए, प्रत्येक चीज़ को यदि लोकेशन देखते जाएंगे तो आपको याद होगा। ये भोपाल संभाग के अंतर्गत रायसेन जिला भी आता है। यहीं सांची के बौद्ध स्तूप है दोस्तों। यहीं भीमबेटका की गुफाएं भी हैं जो कि प्रसिद्ध हैं, जो कि प्रागैतिहासिक काल की गुफाएं हैं, आदि मानव काल की हैं, जहां शैल चित्र मिले हैं या चित्रकारी मिली है आदि मानव से संबंधित। तो इस प्रकार से देखेंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, आठवां क्वेश्चन है यहाँ पास देखिएगा। क्वेश्चन है, प्लास्टिक पार्क कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में प्लास्टिक पार्क जो है तो रायसेन में है। ठीक है, क्या प्लास्टिक पार्क कहाँ स्थित है? रायसेन जिले में ही स्थित है। अभी हमने रायसेन के बारे में आपको बताया ही। और रायसेन से कौन सी नदी निकलती है दोस्तों? बेतवा नदी निकलती है। ठीक है, रायसेन के कुमरा गांव से बेतवा नदी का उद्गम होता है। तो ठीक है, प्लास्टिक पार्क भी कहीं पा, कहाँ पाया जाता है? रायसेन में, जहाँ भीमबेटका गुफाएं हैं और सांची के विश्व प्रसिद्ध स्तूप हैं। ठीक है दोस्तों, अगला देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, होशंग शाह का मकबरा कहाँ स्थित है? महत्वपूर्ण, ये भी अपने आप में एक ये दोहरा हुआ है क्वेश्चन का। होशंग शाह का मकबरा जो है तो मांडू में है दोस्तों। मांडू कहाँ है? धार जिला में आता है। ठीक है, धार जिला में मांडू आता है दोस्तों। ठीक है, तो यहाँ देखेंगे लिखा है महत्वपूर्ण है, पूर्णतः संगमरमर से निर्मित है होशंगा होशंग शाह का मकबरा जो है पूर्णतः संगमरमर से निर्मित है और इसका निर्माण जो है तो महमूद खिलजी ने करवाया था। ठीक है, देखेंगे यहाँ आप देखेंगे कि कहाँ है धार। ये देख सकते हैं कि धार जो है तो इंदौर के जस्ट पास में ही है, है ना, और इंदौर संभाग के अंतर्गत आता ही है। धार में ही जो है तो मांडू है और मांडू जो है तो प्रसिद्ध है, इसे सिटी ऑफ जॉय के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, मांडू को सिटी ऑफ जॉय के नाम से जाना जाता है। इसको करीमा बाग के नाम से जाना जाता है, मछलियों का शहर कहा जाता है, खूबसूरत महलों के लिए जाना जाता है, है ना। तो काफ़ी चीज़ें हैं यहाँ, पर्यटन स्थल विकसित हैं, है ना। कई जैसे राजा बाज बहादुर और रानी रूपमती से संबंधित यहाँ महल भी बने हैं। खरबूजा महल, हिंडोला महल, जहाज महल, असरफी महल, दाई का महल आदि चीज़ें यहीं पाई जाती हैं। ये सब किला यहीं है, महल। तो आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन है यहाँ पास होशंग शाह का मकबरा हो गया है। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन हम बताने जा रहे हैं। दसवां क्वेश्चन है रामलीला मैदान के बारे में। दसवां क्वेश्चन है रामलीला का मैदान कहाँ है? रामलीला का मैदान दोस्तों ग्वालियर में है। ग्वालियर जिला में रामलीला का मैदान लगता है। दोस्तों आपको बता दूं कि ग्वालियर ही जिले में मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा व्यापारिक मेला लगता है, ध्यान देंगे, मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा व्यापारिक मेला कहाँ लगता है? ग्वालियर में। और यहीं रामलीला मेला भी लगता है, रामलीला मैदान भी है। ठीक है, तो ये प्रसिद्ध है। और ग्वालियर किस लिए जाना जाता है? ग्वालियर जो है तो किला के लिए प्रसिद्ध है और मंदिरों के लिए जाना जाता है। ग्वालियर का जो किला है इसको पूर्व का जिब्राल्टर या किलों का रत्न कहते हैं ग्वालियर के किले को। ठीक है, यहाँ कई प्रसिद्ध मंदिरें हैं, जैसे तेली की मंदिर है, उत्तर भारत में द्रविड़ शैली में निर्मित एकमात्र मंदिर है। इसी प्रकार यहाँ सास बहू का मंदिर है, मान मंदिर है। यहाँ कई जो है तो ग्वालियर में जो है तो समाधियाँ भी है, जैसे जैसे तानसेन की समाधि है, तानसेन का मकबरा यही है, यही उनके गुरु गुरु जो है तो मोहम्मद गौस का यही मकबरा है। तो आदि चीज़ें यहाँ बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, है ना। ग्वालियर में ही झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की समाधि भी है। तो काफ़ी सी चीज़ें हैं। ग्वालियर जो है तो सिंधिया राजघराना के लिए भी जाना जाता है, सिंधिया राजवंश से संबंधित है। तो ऐतिहासिक।